इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो देख रहे हैं वो ब्रह्मपुत्र दिखा दिख रही है। आप ब्रह्मपुत्र के का बड़ा सुंदर दृश्य देख रहे हैं, पीछे सूरज डूब रहा है और हम जहां खड़े हैं ये ब्रह्मपुत्र के किनारे बसा शहर Guwahati है। आप देख रहे हैं The Lallantop की चुनाव यात्रा और ये चुनाव यात्रा शुरू करके काफ़ी पीछे से, तिनसुकिया से शुरू करके और यहाँ पर आ गई है। Guwahati में हम लोग हैं। अब तक आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जो कोर पॉलिटिक्स है, उसमें चुनाव की बातें हैं, लोगों से आ, मतलब वो हिसाब किताब है, ये सब चल रहा है। लेकिन ये पहला, अच्छा एक चीज़ और है, आपने टीम मोती को देखा होगा, टीम हीरा को देखा होगा, लेकिन ये पहला वीडियो है जिसमें टीम मोती और टीम हीरा आपको दोनों एक साथ दिखाई देंगे। बहुत सारे लोग सवाल भी पूछते हैं कि मोती से पूछते हैं हीरा का, हीरा से पूछते हैं मोती का है। तो यहाँ पे आज एक अड्डा बुलाया गया था और निखिल जी यहाँ पे आ गए हैं।
आ गए आ गए आ गए। हाँ मैं आपका स्वागत करूंगी, आप मेरा स्वागत करें।
हम लोगों ने, हम दोनों एक दूसरे का स्वागत कर लेते हैं, है ना?
ठीक है,
तो हम लोग एक दूसरे का स्वागत करते हैं Guwahati में और स्वागत करते हैं मित्रों का भी जिनको बुलाया गया था और लोग आना धीरे धीरे शुरू कर चुके हैं।
और स्वागत करते हैं हमारे मित्रों का।
तो हमने कहा कि शुरुआत कर लेते हैं बातचीत की, यहाँ पे कैसे क्या हिसाब किताब है, ये जगह क्या है, और लोगों ने जिन्होंने कहा था कि भाई मिलना है आप लोगों से, कैसे चुनाव आप कवर कर रहे हैं, वो हमसे सवाल करेंगे, हम थोड़ा बहुत उनसे पूछेंगे, वो सब कुछ इनसे बातचीत शुरू कर देते हैं, है ना?
हाँ ठीक है, बिल्कुल उधर चलिए आइए।
आइए। हाँ हाँ हाँ। तो अड्डे में आप लोग आए हैं और बातचीत अब हम लोग शुरू करेंगे। देखिए, ये कोई पहला तो ये नहीं कि सवाल जवाब टाइप का नहीं है कि मतलब आपसे जो मन में आता है वो बोलने का है ना, इस टाइप की बातचीत होगी। तो अच्छा, फिलहाल शुरू करते हैं। क्या नाम है?
Manoj बर्मन।
Manoj जी, आप यहीं कहाँ के?
Guwahati में ही जन्मा हूँ।
Guwahati. अच्छा, इस जिस जगह पे हम लोग खड़े हैं, ये थोड़ा इस जगह के बारे में बताइए, ये क्या है? और हमें तो हमने पहली बार में ही थोड़ा पॉइंट आउट किया देख करके खूबसूरती की वजह से। है क्या जगह, क्या है? माछखोवा का मतलब क्या होता है? मास माछखोवा
मास्को का मतलब है, मांस का मतलब एसएमएस में होता है मछली, और खुआ का मतलब खाना। तो यहाँ पे मतलब पहले मतलब यहाँ पे फिशर मतलब फिशरमैन होते थे, तो यहाँ पे लोग बहुत मछली का लाइक हाँ मछली मारते थे, तो मछली मारने का मतलब लाइक बहुत फेमस स्पॉट था यहाँ पे।
मछली मारते थे।
तो उसके वजह से घाट कह सकते हैं, घाट कह सकते हैं।
मतलब एक घाट, घाट कह सकते हैं, घाट।
यहाँ पर आपका छठ पूजा भी होता है, जब मतलब बिहारियों के जब मतलब छठ पूजा आते हैं तब यहाँ पर छठ पूजा भी होती है।
हाँ हाँ, छठ पूजा भी होता है,
अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, छठ पूजा होती है यहाँ पे, आओ, और ये इसी घाट पे होती है।
इस घाट पर भी होती है,
यहाँ पे दुर्गा पूजा वगैरह का सबका विसर्जन भी
दुर्गा पूजा का विसर्जन भी
दुर्गा पूजा
होता है यहाँ पे।
यहीं पे होता है, शुक्लेश्वर घाट में भी होता है।
का विसर्जन भी यहीं होती है, आप उधर देख सकते हैं।
आपको ये पे दिख ही जाएगा, ये ये सबसे ये सब
यहाँ से, यहाँ से जो
अच्छा,
गिरा होता
बांस का जो बना हुआ है
ये अभी हाँ
है।
ना, छज्जी टाइप,
कुछ कुछ
जी
छज्जी टाइप जो बना हुआ है, वहाँ से विसर्जन के लिए मतलब यहीं से डुबाते हैं।
विसर्जन, हाँ विसर्जन
आपको दिखेगा भी वहाँ पर, देखिए दुर्गा पूजा का मतलब दुर्गा माँ, दुर्गा माँ का मतलब विसर्जन किया हुआ है वहाँ पर।
हाँ
जी, ये सब पड़ा हुआ है
दिखा रहे हैं वहाँ पे कुछ,
हाँ
ये पे
हाँ विसर्जन विसर्जन दिख रहा है, मतलब कि कई तरह के काम में आता है।
काम में आता है।
यहाँ पे पहले नाम इस वजह से पड़ा क्योंकि मछली पकड़ने वालों का मुख्य घाट हुआ करता था, और अब जो है विसर्जन के काम में आता है, जो भी नदी के किनारे के काम होते हैं उसमें।
अभी तो बहुत अच्छा कर दिया ये जगह पहले से।
अच्छा ठीक है, तो फिलहाल
जापान से कोई आने वाले जापान से कोई आने वाले थे।
हाँ मैं यही पूछने वाला था कि ये बता रहे थे साहब कि ये मतलब Guwahati वालों के लिए तो हो ही गया अच्छा लेकिन कोई जापान से आने वाला था उसके लिए होना था लेकिन इन लोगों की लॉटरी लग गई वो क्या किस्सा है?
हाँ। फ़ायदा हो गया हमें।
जापान में जैसे जब सी डब्ल्यू ए का आंदोलन शुरू होने वाला था तभी प्रोटेस्ट यहाँ पे शुरू हो गया।
स्टार्ट हुआ था।
प्रोटेस्ट होने के जैसे ये तो बन रहा था। जापान का प्रधानमंत्री में भी कुछ ऐसा नरेंद्र मोदी और पीएम का जापान का आने वाला था लेकिन उनका आना कैंसिल हो गया
नरेंद्र मोदी भी आने वाले थे उस नरेंद्र मोदी भी उस समय आने वाले थे उस समय।
कैंसिल हो गया।
because of protest.
Protest.
तो इसलिए Guwahati वासी को ये गिफ्ट मिल गया, वरना यहाँ पे तो इरोजन हो के इतना पहुँच गया था, जो लैंड इरोजन हो गया था, लैंड इरोजन जितना हुआ।
डर गए थे शायद वो लोग। बहुत गंदी हालत थी मतलब यहाँ पर हालत बहुत गंदी थी। यहाँ हालत बहुत गंदी थी लेकिन बाद में जाके यहाँ पर अच्छा माहौल बन गया है लोग यहाँ पर घूमते फिरते हैं यहाँ खाने के लिए कुछ ना कुछ मिल जाता है। फिर यहाँ सामने से आपका बोटिंग करने के लिए भी मिल जाता है यहाँ सामने से नज़दीक से तो वो भी लोगों को मिल जाता है।
अभी कंप्लीटली एक टूरिस्ट प्लेस जैसा हाँ मल्टीपर्पज प्लेस हो गया वही।
मतलब मल्टीपर्पज प्लेस हो गया है अभी इस तरह से
टूरिस्ट प्लेस जैसा यूज़ हो रहा है अभी ये
हाँ
यूज़ हो रहा है।
जगह।
हमने देखा शाम को लोग,
और ये लाचित बोरफुकन जी का यहाँ पर देख ही रहे हैं आप स्टेचू बना हुआ है यहाँ पर यही प्लेस है वो।
पहले रास्ते से देखते थे लोग अभी यहाँ पे आके देखते हैं।
यहाँ पर लोग देखते हैं यहाँ पर आसानी से आ सकते हैं घूम घूमने सकते फिर सकते हैं।
हम लोग यहाँ होली के दिन पहली बार आए थे, जिस दिन होली खेली जा रही थी उसकी शाम आए
हाँ।
जी जी।
थे, और शाम को हमें जब फैंसी बाजार तक में कोई नहीं मिला, जहाँ कहते हैं कि बहुत सारे लोग हमेशा मिलते हैं, वहाँ के बाद मतलब जब यहाँ पे आए तो यहाँ पे काफ़ी लोग होली खेल रहे थे,
हाँ। हाँ हाँ। यहाँ पर लेकिन मिला। हाँ हाँ।
काफ़ी लोग काफ़ी।
काफ़ी लोग होली खेल रहे थे, हुड़दंग चल रहा था, तमाम सब चीज़ें यहीं चल रही थी।
काफ़ी लोग होली खेल रहे थे। हुड़दंग चल रहा था बदमाशी चल रहा था।
अच्छा खैर, आप लोग पढ़ाई करते हैं, जैसा
जी जी।
जी मैं तो
अभी हमारी प्रायर बातचीत, तो यहाँ पे Guwahati में मतलब क्या है आपका सीन, क्या है हर तरीके से कि आपने जो चुनाव यात्रा अब तक देखी वो कैसी लगी?
जी। जी।
हम अधिकतर सवाल हम पूछते हैं, आपको क्या लगता है कि उस चुनाव यात्रा में मतलब क्या-क्या चीजें रही, कैसे पॉइंट,
पूछा जाना चाहिए था या फिर
हाँ क्या सुधारते हम?
क्या सुधारना होता तो क्या सुधारते, या आप लोगों ने क्या देखा जो बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने क्या देखा जो आपको लगता है कि रीजनल मीडिया भी कवर नहीं कर पाई लेकिन पहुंच गए, जैसे अभी हमारी बातचीत होगी बहुत इंटीरियर, निखिल भाई बहुत इंटीरियर पहुंच गए जहां पे सड़क तक नहीं जाती है, तो वो सब कुछ
सुधार। देखिए यहाँ पर बात क्या है मुद्दा मेन मुद्दा यहाँ Guwahati का क्या रह रह गया है। Guwahati का पहले ये बात सही है जो पहले इंटरकनेक्शन नहीं था बाकी स्टेट के साथ में लेकिन अभी वो इंटरकनेक्शन तो मिल रहा है ये बात तो सही है। लेकिन प्रॉब्लम्स ये है ना जो यहाँ पर नौकरियों की कमी है। गवर्नमेंट जॉब तो ठीक है इवन इवन इंडस्ट्री कम है इंडस्ट्री कम होने के कारण नौकरियाँ उसमें भी नहीं मिल पाता है जो प्राइवेट जॉब्स हो सकती है और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब्स भी नहीं निकल रही है।
इंडस्ट्रीज कम है।
अगर निकली भी है तो वो पोस्टपोन करा दिया गया है बिकॉज़ ऑफ़ इलेक्शन. इलेक्शन हो रहा है इसलिए उन लोगों ने जानबूझ के शायद पोस्टपोन किया है ना नहीं पता मुझे लेकिन ताकि शायद ऐसा हो सकता है उसका भी वोट बैंक वोट बैंक पॉलिटिक्स हो सकता है जिसमें मतलब वो लोग अभी उस समय मतलब प्रचार के लिए उन, उन लोगों ने जॉब निकाल दिया जॉब भर्ती लेकिन बाद में जब इलेक्शन आ गया तो इलेक्शन के समय उन लोगों ने स्टॉप कर दिया और इलेक्शन के बाद अब शायद वो लोग फिर से भर्ती करेंगे। तो वो लोग वो लोगों का एक मुद्दा बन जाएगा जो हम लोग बोल पाएंगे जो हाँ हम लोगों ने जॉब दिया है ये वो।
जॉब दिया है। उसी को एक मैनिफेस्टो बना लेते हैं।
इस तरीका के मतलब चीज़ें मैनिफेस्टो बना लेते हैं वो लोग।
जी। जॉब तो बहुत निकालते हैं।
जॉब का एडवर्टाइजमेंट तो बहुत निकला है, जॉब का एग्जामिनेशन भी बहुत होता है, लेकिन टाइम में रिजल्ट नहीं निकलता है, रिजल्ट नहीं निकल, अगर रिजल्ट निकलता भी है तो उसमें भी आपका बहुत सारी विसंगति होता है, जैसे बहुत बार टेक्निकल इशू हो जाता है रिजल्ट निकलने में, किसी ने कोर्ट केस कर दिया, एग्जाम अच्छी तरह से नहीं कंडक्ट कर पाया इसलिए केस करना
लास्ट एडवर्टाइजिंग एग्जाम हाँ। रिजल्ट नहीं होता। हम्म। फिर केस हो जाता है फिर और लेट हो जाता है।
कुछ दिन पहले भी एसआई का एग्जाम में ऐसा हुआ था एक एग्जाम में।
होता है। एसआई का एग्जाम में भी ऐसा हुआ है, पेपर लीक हो गया, फिर उसके बाद री
उसका पेपर लीक हो गया था फिर एक महीने के अंदर री
लेकिन
एग्जाम हुआ।
एग्जाम हुआ उसका।
हाँ एग्जाम ले लिया था फिर एक महीना में।
लेकिन जिस तरीके से एडवर्टाइजमेंट निकलता है उस तरीके से एग्जाम कंडक्ट नहीं होता है और भर्ती भी नहीं होता है,
ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से नहीं होता।
मैं कंपेयर कंपेयर बेसिस में अगर बोला जाए, कांग्रेस और बीजेपी दोनों एक ही है।
इम्प्लीमेंटेशन नहीं है।
एक होता है ना, एक ही एक ही छत के छट्टे पट्टे जो होते हैं ना, वो है वो लोग, एक ही थाली के छट्टे पट्टे हैं।
थाली के चट्टे बट्टे। खैर हम लोगों ने वो वीडियो की शुरुआत में ही ये दावा किया था कि बहुत राजनीतिक बातचीत नहीं करेंगे, वो बहुत हो गई है। मतलब हम लोग अंदर गए, बातचीत हुई, वो सब ये अड्डे पे थोड़ी मज़ेदार बातें भी कि यहाँ पे कैसा क्या हिसाब किताब। अच्छा एक चीज़ बताइए कि आपको दोनों टीमों का जो शुरुआत से कवरेज हो रही है उसमें ऐसा क्या, कौन सा ऐसा आपको, कौन सी जगह लगी जहां पे आपको लगा कि यार यहाँ तक भी पहुंच गए, ऐसा जैसे हमें बहुत सारे लोगों ने यहाँ बोला।
हाँ हाँ। हाँ मे, मेरे लिए मेरे लिए मतलब मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी जो मतलब मैं पढ़ा हुआ जोरहाट इंजीनियरिंग कॉलेज से पढ़ा हुआ, असम के ही जोरहाट में स्थित है वो कॉलेज, जोरहाट इंजीनियरिंग कॉलेज। काफ़ी पुरानी कॉलेज है। यहाँ पर दो चार असम मतलब इंजीनियरिंग कॉलेज है जो जिसमें से मतलब सेकंड नंबर में हमारे कॉलेज आती है। तो मैं वहाँ से पास आउट हूँ। वहाँ पर सामने में जिस गली में इंजीनियरिंग रोड बोला जाता है, जिस रोड को जिससे हम लोग लाहौटी जो जो रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन से करीब तीन किलोमीटर के करीब दूरी पर हमारा कॉलेज है।
जिस
उस गली में वहाँ पर एक ऐसा एक जगह है जहाँ पर मतलब बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है। रीज़न ये है कि मतलब आ, पूरे जोरहाट का जोरहाट का जितना भी मतलब डम होता है ना, जितना भी गंदा गंदगी होती है उसी जगह में रख दिया जाता है।
वो एक डंप यार्ड है,
और उस उन चीज़ों के कारण मतलब इवन हमारे सर लोगों ने भी मतलब प्रोटेस्ट किया था, मतलब जो चीज़ों के लिए मतलब जो ये सब चीज़ क्यों रोका नहीं जा रहा है वहाँ पर प्रोटेस्ट, मतलब प्रोटेस्ट करने के बावजूद भी मतलब वहाँ पर एक्शन लिया नहीं गया ताकि मतलब उस पोल्यूशन का प्लेस जो है ना वहाँ को मतलब चेंज कर पाए, उस प्लेस को मतलब डिस्प्लेस कर पाए उस प्लेस को, वो चीज़ भी नहीं हुआ। लेकिन वो मेरे लिए खुशी की बात ये थी कि वो मतलब इंजीनियरिंग कॉलेज के सामने में जो जो प्लेस था वहाँ पर कवर हो पाया था। वो वो मेरे लिए बहुत वो कवरेज कभी नहीं हुआ था नेशनल मीडिया के साथ में।
आज तक वो कवरेज नहीं हुआ था उसका, कभी नहीं हुआ था।
वो चीज़ मुझे बहुत खुशी मिली जो हम लोग का कॉलेज का सामने का वो स्थिति ऐसा मौका मिला जो वो जगह कवर हो पाया, मुझे बहुत खुशी हुई उस चीज़ के लिए।
जी।
जोरहाट टीम हीरा गई थी निखिल भाई के नेतृत्व में, जोरहाट का
अरे जेरी के नेतृत्व में थी भाई वो, गूगल मैप उसके पास होता था तो मैं पीछे बैठा हुआ होता था।
हाँ मतलब
अच्छा यहाँ ये लोग बता रहे थे, निकल जाए भाई साहब, हाँ कोने में आते हैं।
मैं कहता हूँ कि हम लोग इस तरफ को आते हैं ताकि कम से कम नज़ारे बढ़िया दिखते रहे लोगों को, क्योंकि बड़ा सुंदर यहाँ से दिखाई देता है। तो हम लोग इस तरफ को आते हैं कि बैकग्राउंड।
ये मुझे ना एक सर बता रहे थे कि अभी तो जैसे ये घूमने की खाने पीने की जगह है, Guwahati की जनता आती है। अभी Guwahati में बहुत लोग वोट भी करने चले गए हैं इधर उधर, क्योंकि Guwahati में माइग्रेंट पॉपुलेशन है, जो सुबह से ही आकर के यहाँ काम करते हैं। बाकी वरना यहाँ बहुत भीड़ होती है, लेकिन एक टाइम था यहाँ बता रहे थे कि यहाँ से बहुत पास में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। वो क्या किस्सा था, कब की बात है और ये कितना फ्रीक्वेंट था उस टाइम?
2008 का 31 अक्टूबर था वो जब बम ब्लास्ट हुआ था।
मैं जब बच जब मैं जब मैं जब बचपन
2008 का 31 अक्टूबर था, 31 अक्टूबर।
थर्टी
वहाँ पे serially may be seven bomb blast, 13 bomb blast हुआ था।
thirteen bomb blast हुआ था। गणेशगुड़ी का मुझे पता, मैं बताऊंगा उस समय। गणेशगुड़ी का बम ब्लास्ट का सीन मतलब मेरे घर से जुड़ी थे। मतलब एक कहानी हुआ था, मैं आपको बताना चाहूँगा आप लोगों को। हुआ क्या था कि गणेशगुड़ी फ्लाईओवर है, नीचे में सब्जी मार्केट, पूरा भीड़।
वहाँ पर एक जलपाई वाला एक खड़ा होता था, ठीक है, एक बूढ़े इंसान थे, जलपाई जलपाई बेचा करते थे वो।
जलपाई
जलपाई होता है आ, मुझे वो नाम इंग्लिश में नहीं पता, खट्टा फ्रूट होता है, खट्टा खट्टा होता है वो,
खट्टा फ्रूट होता है।
झड़बेरी जैसा क्या?
जैसा बेर होता है ना, बेर के जैसा ही होता है देखने में, खट्टा होता है लेकिन बेर के तरह ही होता है देखने।
उसका अचार भी बनता है।
अचार भी बनता है, एग्जैक्टली अचार बनता है उसका, जलपाई बोला जाता है, जलपाई बोला जाता है। तो मेरी मेरी दीदी, मेरी बहन, वो मतलब वहाँ पर खाने जाने वाली थी, क्योंकि उनका कॉलेज वहीं होकर कॉलेज जाता है, वहाँ पर कोल बाजार है, सब्जी मार्केट है, वहाँ पर नीचे में ऑटो स्टैंड लगा जाता था, लगाया जाता था। उस ऑटो में बॉम्ब रखा गया था, आई थिंक थ्री या सेवन, मुझे श्योर नहीं बोल पाऊंगा कितना बॉम्ब था वहाँ पर, थ्री या सेवन बॉम्ब ब्लास्ट था। उस समय मैं स्कूल में था, मैं उस समय करीब क्लास सेवन या सिक्स में था, मेरा स्कूल करीब वहाँ से दो तीन किलोमीटर दूरी पर था। यहाँ तक कि जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ तब मुझे भी सुनाई दिया था, दो तीन किलोमीटर से ज़्यादा, बहुत दूर तक, मतलब इतना इंटेंस था वो बॉम्ब ब्लास्ट, बहुत ज़्यादा दूर तक सुनाई दिया गया था।
इतना इंटेंस था मतलब वो बम ब्लास्ट।
खिड़कियों के शीशे वीशे टूट जाते हैं।
बहुत वहाँ के आसपास के वहाँ पर एक स्वीट शॉप है और बाकी सारे दुकान से सारे के सारे मतलब फूट गए, मतलब पूरा जल गए।
टूट गए।
ये मास्कोवा के पास भी हुआ था?
माछखुआ के पास में वो तो उसके बारे में जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन गणेश गुड़ी के बारे में बता सकूँगा। तो मेरी दीदी वहाँ जाने वाली थी, मेरे मेरे पापा भी जाने वाले थे वहाँ पर। पापा, मेरा पापा का राशन दुकान है, तो वो वहाँ पर बाजार करने जाते हैं कभी कभी इमरजेंसी में, कभी ऐसे फैंसी बाजार से करते हैं, तो वो जाने वाले थे। तो पापा और मेरी दीदी और मेरी दीदी की दोस्त सहेली वो पहले ही निकल के गई। तो किसी कारण बस मतलब दोनों में डिस्कशन होने लगा बीच में, उसके कारण मतलब थोड़ा डिले हो गया बातें वहाँ जाना, और वहाँ पर जलपाई खाने जाने वाली थी वो उस उस प्लेस में। जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ तो मेरी दीदी की दोस्त और मेरी दीदी वो सामने में थी। तीस अक्टूबर को शायद दिवाली था, दिवाली था, लोगों ने सोचा दिवाली का बॉम्ब है, लेकिन इतना ज़्यादा इंटेंस का होगा बोल के सोचा नहीं था लोगों ने, ठीक है। तो उस समय हुआ क्या, मतलब मेरे दोस्तों ने, मतलब मेरे दीदी ने, मेरे दीदी और मेरे दीदी की दोस्त वहाँ पर एकदम नज़दीक में थी, करीब करीब सौ मीटर या पचास मीटर के दूरी पर थी वो दोनों। बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, लोगों का हाथ उड़ के आया, कभी किसी का शरीर उड़ के आया, और जो ब्लड था मेरे दीदी की दोस्त जो थी उसके देह पर आई थी, पूरा शरीर पर गिरी थी उसका ब्लड पूरा। लोग मतलब वहाँ पर एक इमरजेंसी के लिए नर्सिंग होम पॉलीक्लिनिक है वहाँ पर, एक डिसपुर हॉस्पिटल, वहाँ पर लोग गए, वहाँ पर दौड़ दौड़ के गए, क्योंकि वहाँ पर मतलब अवस्था खराब था, लोग डर गए, मतलब डर का माहौल, मतलब भागा दौड़ी होने लगा वहाँ पर। तो वो जलपाई वाला जो था वो भी वो भी मर गए उस उस मतलब बॉम्ब ब्लास्ट में। और शायद मेरी दीदी भी बची, मेरी पापा भी उधर से जाने वाले थे। मतलब भगवान का शुक्रिया करता हूँ जो मतलब ऐसा हुआ, जब मतलब उन दोनों में डिस्कशन हुआ, डिले हुआ चीज़ें, जिसके कारण मतलब चीज़ें मतलब संतुलित हुई। लेकिन वहाँ का हालत बिल्कुल ख़राब था, काफ़ी लोग मरे थे। ऐसा हो गया था लास्ट में आके ठेला जो होता है, ठेला ठेला जानते होंगे आप लोग, ठेला पर लोगों का कटा हुआ शरीर लेकर, उस समय तरुण गोगोई शायद मुख्यमंत्री थे उस समय, तो सेक्रेटेरिएट सामने में है, सेक्रेटेरिएट आपका 500 मीटर के दूर पर सेक्रेटेरिएट होगा वहाँ पर। तो वहाँ पर लोग जाते, लोग मतलब ठेला पर आदमियों को ले लेकर मतलब गुहार लगा रहे थे, जो अब मेरा क्या होगा अगर ये सब चीज़ अगर Guwahati में अगर हो रहा है तो, मतलब लोग गुहार लगा रहे थे, मतलब लोग मांग कर रहे थे, मतलब क्या करेंगे क्या नहीं। इन, इन सब इस तरह का दुर्दशी मतलब दुर्दशा हुआ था मतलब वहाँ गणेशगुड़ी में।
लेकिन तो वो इंसिडेंट होने के बाद, लेकिन उस इंसिडेंट में बहुत सारे रिक्शा वाला को भी, जो ऑटो रिक्शा वाले हैं, दो
आपका क्या अनुभव रहा उस
बहुत मरे थे बहुत
तीन चार जन ज़्यादा ही होगा, लेकिन उससे भी ज़्यादा दुख है उन लोगों का फैमिली को अब तक रिलीफ नहीं मिला है।
तक नहीं मिला।
रोज़ जब ये आपका जो हर साल तीस तारीख को या इकतीस तारीख को जो ये कैंडल मार्च होता है, तो उसका फैमिली को अभी भी लोकल न्यूज़ चैनल में यहाँ पे दिखाता है।
इक्कीस तारीख को
उन
हर साल होता है,
हर साल
लोगों को रिलीफ अभी भी
हर साल कैंडल मार्च, हर
इकतीस।
हर साल उन लोगों का फैमिली को अभी तक उन लोगों का नहीं मिला है।
साल इक्कीस तारीख को कैंडल मार्च होता है वहाँ।
ये बहुत दुखी बात है। उन लोगों को प्रॉमिस किया गया था कि आप लोगों को ये मिलेगा, आप लोगों को ये मिलेगा, लेकिन अभी तक उन लोगों का फैमिली को कुछ नहीं मिला।
खैर सरकार भी चेंज हुआ उसके बाद भी कुछ नहीं, उसके बाद भी कुछ नहीं।
सरकार भी चेंज हुआ, उसमें भी नहीं मिला है।
हाँ, क्योंकि उस समय सरकार ने वादा किया होगा कि भाई हम इसमें जो क्षति
प्रॉमिस तो बहुत किया था, वादा तो बहुत किया था, लेकिन नहीं मिला।
बहुत बुरी
हुई है उसकी भर
बहुत
सिचुएशन हुई थी,
तो आप जो
बुरी सिचुएशन है।
भरपाई करेंगे और नई सरकार।
आप आप जो पूछे थे ये माछवा के बारे में, यहीं पे माछवा के बगल पे ही आपको 200 मीटर दूरी पे एक सब्जी मार्केट हुआ करता था, जो कि यहाँ बहुत बड़ा सब्जी होलसेल मार्केट हुआ करता था। तो उसे शायद शिफ्ट करा दी शिफ्ट करा दिया गया कहीं और। तो उस बाज़ार में मैं जब बच्चा था, क्लास टू थ्री में पढ़ा करता था, उस समय की बात तकरीबन 2002 या तीन की बात है। तो उस दौर से लेके 2000 जब मेरे को मुझे होश आया बॉम्ब ब्लास्ट वगैरह ऐसा कुछ शब्द होता है, कुछ घटनाएँ होती है, तो छः सात आठ तक लगभग ये माछखोवा बाज़ार में आए दिन बॉम्ब ब्लास्ट हो जाया करता था। लगभग आप मान सकते कि महीने दो महीने में भी हो जाया करता, कभी ऐसा कि पंद्रह दिन के गैप में भी हुआ करता था। तो माइनर से जो भी होता था, एक तो सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट जिनके बारे में इन्होंने मतलब जो चर्चा किया है वो तो हुआ ही था, बहुत उसमें घटनाएं हुई थी।
क्षतिग्रस्त क्षतिग्रस्त हुआ था उस समय, बहुत क्षतिग्रस्त, सबसे ज्यादा गणेश गुड़ी पे
माछखोवा में भी हुआ था, गणेश गुरु एक साथ क्या होता बहुत जगह होता।
और भाड़ा मंदिर पे हुआ था।
अब मैं आपको दो घटनाएं कहता हूँ कि जो मेरे आंखों के सामने हुआ। एक बार मैं अपने माता श्री के दुकान पे था, कपड़े के दुकान थे, मैं अंदर बैठा होता, एक अचानक ये कुमारपारा में एक एरिया है भोरुलमुख के अंदर ही, उस एरिया के अंदर हमारी एक दुकान हुआ करता था।
कहाँ पे ये कपड़े की दुकान? माछखोवा से दूर है ये।
थोड़ा सा मैं आपको कहता हूँ कि ये माछखोवा से भी कितना एक किलोमीटर भी नहीं होगा, वैसा उतना ही दूरी। तो उस कुमारपारा पे हमारे एक दुकान हुआ करता था जो हमारी माता श्री चलाती थी। उस दुकान पे हम बैठे हुए थे उस दिन, ग्यारह बारह बजे के आसपास की बात है। तो अचानक से एक आवाज़ आया, एकदम शोर सा आया, वो ऐसा आवाज़ करता है कि मतलब अचंभा, मतलब शौक हो जाता है, बॉडी पूरा मतलब गूज़बम्प्स ऐसा आने लगा। तो हम बाहर जैसी दुकान से निकले तो उस स्पॉट से लेके वो सीधा रास्ता था, आपको 300 मीटर दूरी पे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन चल रही थी, बन रहा था वो। उस बिल्डिंग के ऊपर तक वो ऑटो दिखा कि इतना ऊपर वो ऑटो उछल गया। कहा जाता है कि बात बता कि इस ऑटो के अंदर बॉम्ब मतलब जो भी है वो सामान रखा गया था, आरडीएक्स हो या जो भी चीज़ हो, तो उसके ऊपर तक हमें दिख गया था। कंस्ट्रक्शन चल रही थी वो पाँच छः तलक की बिल्डिंग थी उसके पीछे मतलब। फिर और ये हुआ ये करता था कि जब भी हम, मैं भी छोटा था उस टाइम में, मतलब शायद सेवन एट में था मैं, तो जब बॉम्ब ब्लास्ट का आवाज़ होता ना तो वहाँ के लोग तो भागते हैं, पर बाकी के दूर के एरिया के लोग वहाँ जाने देखने चले जाते क्या हुआ है क्या हुआ है। तो हम भी गए वहाँ पे, तो अंदर तो नहीं घुस पाए एकदम जहाँ पूरे एग्जैक्टली स्पॉट पे। हाँ हमारी माता श्री मना करते रहेगी, पर हम फिर भी देखने चले गए। बाकी लोग भी होता ना कि भीड़, जैसे लोग भाग नहीं रहे कि वहाँ देखने उल्टा जा रहे, वैसे हम गए वहाँ पे तो एकदम स्पॉट के वहाँ पे तो पुलिस वुलिस तब तक पहुँच गई हुई थी। हाँ दस पंद्रह मिनट के अंदर, और क्योंकि वहाँ से मैं एरिया में कुछ कुछ पुलिस पेट्रोलिंग करते रहते थे, पहुँच गई।
ब्लॉक कर दिया गया। तो जो न्यूज़ रिपोर्टर थे उनके द्वारा कहा गया कि वो जा सकते हैं। सुना जा रहा है कि उसके अंदर जो टेम्प ऑटो के अंदर जो वो जो चला रहे थे चालक, वो तो मर ही गए, प्लस आसपास के बहुत लोग रिक्शा वाला, जूस वाला, ये सब मर गए।
ऐसा आपको सुनाई दिया?
ऐसा वहाँ के लोगों ने कहा, मेरे बाद में सुना।
मतलब बाद में आपने सुना?
और जो कई लोगों ने देख, मैंने सुना है कि उन लोगों ने देखा कि किसी का जो गला है वो ऊपर का कहीं पे टंगा हुआ, कहीं पे कुछ टंगा हुआ, कहीं पे वो उड़ के कहीं फ्लोर पे चले गए।
काफ़ी लोग मरे थे
तो ऐसा नहीं कि बगल के जितने भी सामने के बिल्डिंग्स वगैरह थे सारे को ब्लॉक कर दिया गया था। उस बिल्डिंग तक के ऊपर की भी बॉडी उडी या किसी के कैंपस के अंदर चली गई, ऐसा से बात। और जो वहाँ पे मतलब जो उसके स्पॉट के पास में जो रह, रहा करते थे, उन वो रिश्तेदार थे हमारे, वो कहा करते थे कि जो रात को वहाँ से आने के समय बारह बजे के बाद या कुछ भी समय रात को कुछ कुछ आवाज़ें आती है जो वहाँ के पड़ोसी कहा करते हैं कि यहाँ पे रो, बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। तो उसके आगे भी 100 मीटर दूर पे एक दिन और बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। ऐसा हुआ एक दिन तो और हुआ कि मेरी माता जी और पिताजी कहीं जा रहे थे बाज़ार, फैंसी बाज़ार ही आ रहे थे मार्केट के लिए। एक छः नंबर रेलवे गेट है, वहाँ पे हमारा घर हुआ तो वो रेलवे गेट की वजह से वो रुक गए। मतलब वो मतलब रेलवे लाइन गेट होता है ना क्रॉसिंग, तो ट्रेन आता है, तो जब ट्रेन आता है तो वो जो बैरिकेड वो लग जाता है स्टॉप वाला, तो इसलिए वो रुक गए क्योंकि ट्रेन आ रही थी करके। मतलब जो स्पॉट पे जाना था वो स्पॉट पे बॉम्ब ब्लास्ट। तो ये सब आए दिन घटना हुआ करती थी, एक समय था हुआ करता था।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि लोगों की मान्यता ये है कि उस बम दुर्घटना में जो लोग मारे गए वो उनकी आवाज़ें सुनाई दे
ये ऐसा वहीं पे नहीं, गणेश गुड़ी के लिए भी आया गया था।
गणेशगुड़ी में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था वो।
हाँ, कि ये कहते कि बच्चे लोग रोते हैं या कोई जहाँ पे जैसे लोग पीड़ित जो भी मरे, मतलब मृतजनक वाला, तो और भी कई।
लोग मतलब पानी ड्रम में ड्रम में लोग पानी रख दिया करते थे मतलब ऐसा कहानी बनाया किया गया था उस समय मतलब मैं इस पर विश्वास नहीं करता हूँ लेकिन मैं इस तरह से कहानी बना कहा यह जाता मान्यता वो थी उस समय उस वक्त में क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग मरे थे करीब करीब सौ से ज़्यादा लोग उस जगह मरा था।
कहा ये जाता है मान्यता लोग।
मतलब शायद Guwahati में पहला ऐसा बम ब्लास्ट हुआ था जहाँ पर क्षतिग्रस्त ज़्यादा हुआ था लोग ज़्यादा मरे थे। वहाँ पर ऑटो स्टैंड था वहाँ पर सब्जी मार्केट था वहाँ पर लोग नॉर्मल नॉर्मल आदमी लोग जाते थे वहाँ पर रास्ता क्रॉस करते थे सब्जी मार्केट जाने के लिए। तो उस वक्त भीड़ वाला एरिया था तो वहाँ पर काफ़ी लोग मरे थे मतलब वहाँ पर।
भीड़ वाले एरिया में हुआ था वो।
उसके बाद मतलब रात में ऐसा कहानी बनाया गया था हम लोग को मतलब वहाँ पर कर्फ्यू टाइप हो गया था वहाँ पर। तो हम लोग रात में मतलब सात दिन तक उस समय छठ पूजा भी आने वाला था। मुझे याद है छठ पूजा उस समय होने वाला था। तो सात दिन के लिए ना वहाँ पर लोग मतलब आना जाना बंद कर दिए वहाँ पर। तो बंद बंद कर दिए इसलिए क्योंकि डर गए थे जो मतलब वहाँ पर कहानी बनाया बनाया जाता था लोगों द्वारा जो वहाँ पर मतलब भूत प्रेत टाइप जो मतलब वहाँ पर आत्मा भटक रही है वहाँ पर वहाँ पर डरा रही है वहाँ पर आवाज़ें आती है अजीब अजीब सा वहाँ पर टैंक था टैंक में पानी भर दिया जाना चाहिए इस तरह के मतलब बातें कहा जा जाता था उस समय। ऐसी ऐसी मतलब बातें वहाँ पर फैली गई सुनाई देती थी ऐसा कहा जाता था लोगों द्वारा।
निखिल भाई ये ये उल्फा मिलिटेंसी की बात कह रहे हैं।
वो तो आप लोग बताएँ, आप लोगों को इसकी वजह क्या बताई जाती थी और ये कब रुका।
गणेशगुरी वाला जो इंसिडेंट हुआ था ये मेनली NDFB का क्या हुआ था, सबको NDFB का ही किया हुआ था।
तो ये जो है
तो NDFB का अभी दो गुट हो गया था, एक तो संबिजित गुट और एक हो गया रंजन दैमारी गुट। ये दो रंजन दैमारी तो अभी भी पुलिस का केस कस्टडी हो।
उनकी क्या डिमांड्स थी उस टाइम NDFB जब ये इस तरह की वारदात करे?
इंडिपेंडेंट बोडोलैंड, इंडिपेंडेंट बोडोलैंड था डिमांड। तो लेकिन हाग्रामा महिलारी जी उस समय सरकार गठन कर लिया बीपीएफ, तो अभी तो जैसे यूपीपीएल हो गया है, लेकिन उन लोगों ने तो, तो पहले तो हाग्रामा जी रंजन दैमारी जी सब एक ही थे, लेकिन जब हाग्रामा जी ने कांग्रेस के साथ मिलकर उस समय जब बीपीएफ गठन कर दिया था तो उस उसके बाद रंजन दैमारी ये एक्स्ट्रा हो गया, NDFB एक्स्ट्रा हो गया, एनजीएनडी का
जब आप बीपीएफ कहते हैं तो वो बोडोलैंड पीपल्स फ्रंट की बात कर रहे
बोडोलैंड पीपल्स फ्रंटियर से बोलते हैं। तो इसीलिए उस समय का उन लोगों का इंटरनली वो उन लोगों का एक विभेद हो गया था, तो उसी के वजह से ये सब होने लगा। सरकार ने रंजन दैमारी के बात सुनना कम कर दिया था, क्योंकि बीपीएफ तो गठन हो चुका था उस समय, कांग्रेस के साथ बीपीएफ गठन हो चुका था, तो उन लोगों ने अपना शक्ति प्रदर्शन करने के लिए ये किया।
ऐसा है सर कि ये जो आपने किसका कहा था, बीडीएफ का ना, बीपीएफ
बीपीएफ।
बीपीएफ की बात।
सॉरी, हाँ। तो ये जो है, पर हम बचपन से ये भी सुनते हैं कि कई बार ये जो था इसका जो मतलब अपने ऊपर ये जो क्लेम कर देते हैं कि उल्फा जो है, हम लोग वैसे आसाम में अल्फ़ा कहते हैं और मतलब बहुत सारे जो नॉर्दर्न बाकी लोग उल्फा भी क्या कहा क्या करते हैं इनको, तो जो वो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसका मतलब जिम्मेदारी लिया करते थे ज़्यादातर में, और जो मुख्य रूप से ये वही हुआ करते थे कि कहीं भी बॉम्ब ब्लास्ट हुआ करता था। तो तो एक समय था कि बचपन में कि बहुत लोग होते हैं ना कि दबंगई लड़के या आदमी कोई भी, तो समय था माहौल भी बनाया जाता था कि हम उल्फा से हैं या अल्फ़ा से हैं, तुम हमसे डर के रहा करो। पर ये जो हाँ, मेरी उम्र तकरीबन जब मुझे अल्फ़ा का पता चला तो फाइव सिक्स, कई बार तो मैं मम्मी या हाँ, तो मेरे तो फाइव सिक्स क्लास में क्या था, तो कई बार मम्मी पापा कहते अरे ये ये शब्द का प्रयोग मत करो, कोई सुन लेगा ये सुन लेगा।
ये जिस समय की आप बात बता रहे हैं उस समय आपकी क्या उम्र थी? शुरुआती याद है आपकी जब ऐसा कहा जाता था।
तो उस समय में ना डराया, मतलब ऐसे भी लोग फैलाया जाए, भले कोई हो ना हो, नहीं
नहीं, जैसे मैं अगर बोलूँ, जैसे अल्फा का शुरुआती दौर में तो अच्छे के लिए हुआ था, जैसे हम लोगों ने जाता है
अच्छे के लिए हुआ था।
हाँ ये भी हमारा सुना
काकोपथार में, काकोपथार में उन लोगों का मतलब ये हुआ था असम आंदोलन के सामने वो लोग सेपरेट होके उल्फा का जन्म लिया।
असम आंदोलन के समय
उन लोगों का जो पहले पहले जो था, जो उन लोगों का उद्देश्य था वो तो अच्छा ही था, लेकिन उसके बाद जो संगठन जब militant बन गया तो उसके बाद उन लोगों का जो विश्वास उठ गया उन लोगों के ऊपर आदमी लोग, उन लोगों का अभी टेररिस्ट जैसा उन लोगों का हालात हो गया।
militant बन जाता है ना इस तरीके से मतलब।
तो
लेकिन उन लोगों का पहले जो मोटिव था वो तो ठीक ही था, उसके बाद ये सब हो गया। लेकिन ये गणेशगुरी वाला इंसिडेंट ये NDFB ने किया था।
हाँ ये NDFB ने किया।
बाकी जो भी छोटा मोटा जो बाकी उन उल्फा ने भी बहुत सारा जो धेमाजी में जो चिल्ड्रंस का जो एक समारोह में उन चिल्ड्रंस में मे बी फोर्टीन चिल्ड्रन का ये हो गया था बम ब्लास्ट में ये हो गया।
कंटिन्यू सुनते थे उस वक्त अपन यहाँ पे फैंसी बाजार में गल्ला पट्टी हुआ अपना माछकुआ
कंटिन्यूशन में।
बम ब्लास्ट वही जगह।
हुआ माछकुआ हुआ चाय गली हुआ। कंटिन्यू आए दस पंद्रह रोज बीस रोज एक महीना बाद में सुनते थे आज यहाँ धमाका हुआ आज यहाँ धमाका हुआ तीन मरे चार मरे दो मरे ये रोज़ का काम हो गया था। हाँ बेटर है पहले से बहुत अच्छा है अभी बहुत अच्छा है।
काफ़ी बेटर है। इन सब मामलों में बहुत बेटर है।
मतलब आज अब धीरे धीरे ये पिछले पाँच से सात सालों में धीरे धीरे लोगों के दिमाग से वो चीज़ निकल गई है कि अब अल्फ़ा या किसी से डर वाली वो चीज़ है अब डर की नहीं है।
अभी शांति है मतलब माहौल बोल सकते हैं शांति है।
आप जाते हो आपकी सुनी जाती है आपकी कहीं पे भी कोई बात हो सब सुनी जाती है। वो चीज़ नहीं है पहले वाली।
समझा जाता है आजकल
लोगों में अपने आप में भी बदलाव है और सरकार का भी साथ है।
चेंजेस आया है लेकिन ये बात सही है।
अच्छा आप कह रहे हैं कि यहाँ पे लोगों में अब सुनी जाती है जाने पर है ना? तो ये जो अभी यहाँ पे तो सिक्स फ़ेज़ छः थर्ड फ़ेज़ में छः तारीख को होगा ना चुनाव?
सिक्स में
छः छः तारीख को वोट पड़ेगा। अच्छा जैसे अभी बहुत ऐसा हो करके नहीं कि यहाँ पे जैसे मैनिफेस्टोज हैं जो शुरुआत होती है कि बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो दिया कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो दिया।
हाँ। बीजेपी का
मैनिफेस्टो मैनिफेस्टो जो होते हैं उसमें लगभग बराबर बात रहती है कि इतनी जॉब फिर टी ट्राइब्स का इतना बढ़ा देंगे।
बीजेपी में देखिए हाँ क्या लगभग हाँ। वो घूम फिर के
लुभावनी बात है।
तो तो
वही होती है। देखिए आज यहाँ
लुभाने के लिए।
आपने दो सरकारें भी देख ली दो मैनिफेस्टो भी हैं आपके सामने।
Guwahati के अंदर
तो क्या मतलब
देखिए एक तो वो होती है कि ठीक है जो मैनिफेस्टो में लिखा है गवर्नमेंट वो ही करेगी उसके अलावा उसकी क्या और ज़िम्मेदारी नहीं बनती है। मैनिफेस्टो में जो नहीं है वो भी गवर्नमेंट को करना है।
करना ही पड़ेगा गवर्नमेंट
जैसे जब आप
ज़िम्मेदारी गवर्नमेंट की है।
बनी है तो करना ही पड़ेगा।
जब आप लोग आप लोग यूथ है ना आप जब
लेकिन दोनों कंपेयर अगर करते हैं दोनों गवर्नमेंट के बीच में तो हमें इस गवर्नमेंट का काम बहुत अच्छा लगा पहले के।
अच्छा छह तारीख को जब आप वोट यहाँ करेंगे आप लोग तो सब वोट डालेंगे ना आप लोग के तो वोटर कार्ड।
हाँ ज़रूर बिल्कुल ज़रूर ज़रूर।
तो जब आप वोट डालेंगे तो जो इश्यूज़ हैं जैसे जो दिल्ली में बैठे हुए लोग हैं ना है ना निखिल भाई?
हाँ हाँ। हाँ।
वहाँ पे वो जब यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स बड़े बड़े नेता उतरते हैं कोई भी बड़ा नेता तो वो फिर वो घुसपैठियों की बात होती है और तब मतलब बड़े इश्यूज़ की बात होती है जिनसे लोग जब हम ज़मीन पे थे जब हम और निखिल भाई दोनों ही यहाँ कवर कर रहे थे तो टी ट्राइब्स मिले हमें वहाँ पे जो आम गाँव के लोग होते हैं ना तो वो वो ये कहते हैं कि भाई हमारा उससे बहुत कनेक्ट नहीं कर पाते हम।
नहीं उसमें ऐसा है देखिए
हाँ ये एक है मतलब ये तो मैदान में बहुत सुनने को मिला। आ, ये ज़्यादातर आपको कैंपसेस में यूनिवर्सिटी कैंपसेस में आ, मिलेगा या एसमी स्पीकिंग जो आ, वो लोग हैं उनके बीच में आपको सेंटिमेंट मिलेगा। एक चीज़ मुझको पूछनी जैसे मैं 2019 में आया था एक बार तब सी ए एन आर सी जब उसका फाइनल ड्राफ्ट आ रहा था तब उस वक्त मैं आया था।
सी डबल ए के
तब से अब तक ये मैंने देखा कि मतलब थोड़ा साफ हो गया है Guwahati. आप लोगों ने इन कुछ सालों में क्या नोटिस किया है? आपके शहर को कैसे बनते या बिगड़ते हुए देखा है?
नहीं हमने तो देखिए डेवलपमेंट बहुत अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है बहुत अच्छा। जो पिछले पंद्रह बीस सालों में कोई जो गवर्नमेंट रही है अगर वो चाहती तो पंद्रह से बीस सालों में इससे डबल कर सकती थी। लेकिन इस गवर्नमेंट ने वही हमें पाँच साल के अंदर दिखा दिया है कि हाँ यहाँ पे कर रहे हैं और वो हो रहा है।
इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करती है, मतलब यही बात है जो कंपेरेबल बात आ जाती है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करती है ये सरकार, लेकिन बाकी मुद्दों पर मतलब ध्यान नहीं देती है।
इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा डेवलप हो रहा है। हाँ बहुत अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है। और बाकी सेंट्रल के चुनाव नहीं है ये, अगर सेंट्रल के
मतलब एक एग्जैक्टली
अच्छा, एक चीज़ और होती है, अभी हम लोग बात कर रहे थे ना, कोई भाई साहब दिखा रहे थे कि मेरी जेब में कचरा पड़ा रहता है, तो
अच्छा वो रहे, हाँ, क्या
हाँ हाँ वो हम रखते हैं।
है आइए आइए आइए। तो जैसे एक ये बात होती है ना कि बहुत सरकार सरकार नहीं होकर के जो जो शहर साफ है ना निखिल भाई, उसमें मतलब जो लोगों की का जो पार्टिसिपेशन है कि हम खुद
हाँ।
लोगों के अंदर में भी
साफ रखेंगे,
हाँ हाँ ये
एग्जैक्टली बात
उसमें उसमें बदलाव कैसे आया, लोगों की मेंटेलिटी कैसे बदली कि नहीं अब हम ही साफ कर लेते हैं, सरकार भी तो खैर
ज़िम्मेदारी लोगों की है। वो इसलिए बदली लोगों की मेंटलिटी कि लोगों ने देखा कि लोग अब रोज सुबह आते हैं, काम करते हैं। जो सफाई कर्मचारी है या अपने साथी जो भी हैं गवर्नमेंट के, म्यूनसिपलिटी काम कर रही है, अब जाती है रोज घर से कचरा उठता है, बेल बजती है घर के बाहर कि कचरा वाला है, तो लोगों को ये दिमाग में आया कि हाँ है, अब आने लग गए हैं।
म्यूनिसिपैलिटी के काम, हाँ ये बात भी नियम अभी चल रहा है, सुबह और शाम में घर से उठाया जाता है।
पहले पंद्रह पंद्रह दिन कोई आता नहीं था तो क्या करेगा, दस दिन का जबड़ा तो पॉकेट में कचरा लेके नहीं घूम सकेगा आदमी, बाहर डालेगा उसको, बाहर वो पड़ा रहेगा।
आजकल रेगुलरली आते हैं, उठाते हैं वो लोग, जबरा उठाते हैं वो लोग।
आजकल रेगुलर ही आते हैं तो लोगों को दिमाग में है, अब देखते हैं साफ सुथरा रास्ता पड़ा है, मेरे पॉकेट में एक अगर पुड़िया का, गुटखा का या कुछ भी एक्स वाई जेड अगर है, अगर मैं वो नीचे गिरा रहा हूँ तो मुझे अपने आप में फर्स्ट
आदमी ने टॉफी खाई तो उसका रैपर
मान लीजिए जैसे हमारे वहाँ नहीं आती है म्यूनिसिपैलिटी के वो जबरा उठाने के लिए, तो मेरा पापा का एक आदत बन गया है, पापा का मेरा दुकान है गणेश गुड़ी, तो पापा जब दुकान के लिए जब अग्रसित होते हैं, जब निकलते हैं दुकान के लिए, तो मतलब वो जबरा लेकर अच्छी तरह से जहाँ डस्टबिन होता है वहाँ पर रख के ही जाते हैं।
टाइम फील नहीं होगा, सेकंड टाइम मुझे फील होगा वो चीज़।
मतलब इस तरीका का मतलब आपको आपके अपने तरफ से मतलब आपको मतलब इनिशिएटिव लेना पड़ेगा ताकि मतलब ये जबरों का मतलब जो गंदगी का प्रॉब्लम खत्म हो।
वही चीज़ है जहाँ पहले से पड़ा है वहाँ और डाल दूंगा मैं, जहाँ साफ है वहाँ नहीं डालूंगा।
ये जो जागरूकता आई है जो समाज के बीच में या इंसानों जो भी सबके बीच में, ये मुझे याद है कि मैं 2014 में Guwahati में ही था उस समय, तो जब ये बीजेपी की सरकार जब आई थी और जो लाल किले से कहा गया था कि स्वच्छता के ऊपर जो मतलब स्टेप उठाया गया था कदम, उसके बाद से ही लोग मतलब उनके बातों पे विश्वास करना शुरू कर दिए। उस समय की बात है, मेरा दुकान हुआ करता था वहीं पे जहाँ थोड़ी देर पहले का, तो उस दुकान के पास पे ही एरिया वाले कई लोग ऐसे इनिशिएटिव लेना स्टार्ट कर दिए कि हाँ हम मतलब एरिया को हम साफ़ करेंगे, ये हमारा काम है। तो ऐसे करके अब हम भी अपने दुकान के आगे में एक डस्टबिन लगा दिए। ऐसा कोई चाय का दुकान हो, पान का दुकान हो, स्टेशनरी का दुकान हो, कुछ भी हो।
मतलब ऐसा कि भाई जनता कह रही है कि एक कदम आप चलो एक कदम हम चलते हैं, तो ऐसे लंबा फासला तय किया जा सकता है।
तो ये उस समय से ये वो 2014 से शुरू हुई, मुझे जो याद है।
उन्होंने बताया ही था जो नोएडा में जिस तरह से मतलब होता है, मतलब लोग खुद ही अपनी ओर से मतलब कुछ ना कुछ मतलब अच्छे अच्छे काम करते हैं, जैसे जबरा को पॉकेट में रख लिया है इन्होंने रखा था।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट हर आदमी के पीछे नहीं लग सकती।
जी जी, मैं इंदौर से हूँ, एमपी से।
हाँ।
वहाँ की
यहाँ कैसे असम में?
मेरी एक्चुअल में सिस्टर है, यहाँ डीमापुर में पोस्टिंग है उनकी, तो उनकी ज्वाइनिंग दिलाने लेके आया था मैं।
मेरे ख्याल से इंदौर, इंदौर वाले से तो निखिल भाई को बात करनी चाहिए ये ज्यादा। आइए आइए।
वो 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 सिवनी वाले हैं और मैं छिंदवाड़ा से हूँ, ठीक। इंदौर में मैं पढ़ता था तो हम लोग मतलब ऐसे मौसेरे भाई हैं डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर के हिस, के हिसाब से।
अच्छा जी।
देखिए, स्वच्छता की बात करूँ कि आज मेरे पास अभी बॉटल पड़ी है, मैं बहुत देर से ढूंढ रहा हूँ, यहाँ डस्टबिन नहीं है आसपास। यदि यही इंदौर में होती तो यहाँ की लोकल जो नगर पालिका इंदौर में है या यहाँ की जो रहती तो बराबर जगह जगह डस्टबिन होना चाहिए।
अच्छा आइए आइए आइए।
बुलाइए।
जी। आइए आइए।
अरे रे नहीं।
आइए आइए।
नहीं नहीं जरूरी था बोलना।
बताइए उनको।
एक्चुअल डस्टबिन यहाँ बहुत सारे थे बट अभी काम चल रहा है बोल के वो हटा हुआ है।
अच्छा जैसे ये आप कह रहे हैं कि डस्टबिन थे इन्हें फ़िलहाल मिल नहीं रहे। ये कह रहे हैं कि भाई थोड़ा एक कदम सरकार चली एक कदम हम चले ऐसे हमारा शहर साफ हुआ साल दो साल
हम भी चले।
हर एक आदमी के पीछे गवर्नमेंट एक
के भीतर।
पहले से
तो तो जैसे अब ये होता है ना कि भाई उस पे आपका आपका सवाल उठता है अब ये आदमी तो भाई इंदौर से
डस्टबिन नहीं।
मैं तो बाहर बाहर से नया आदमी आया।
आया है ना तो ये खाली बोतल लेके यहाँ पे टहल रहे हैं।
सर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इंदौर जो साफ़ है ये वाकई में बहुत साफ़ है, पर इसका एक और भी कारण है कि बीच में न्यूज़ में देख रहा था कि जो एस I company है जो अभी वैक्सीन बना रही है, कोविशील्ड नाम है जिनका, वो सी एस आर पॉलिसी के तहत, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत वो जो टू परसेंट दिया जाता है उसका कुछ हिस्सा वो इंदौर को या मध्य प्रदेश को ऐसे बोले, इंदौर को वो कंट्रीब्यूट करते हैं क्लीननेस के लिए।
और
तो ऐसी दो चार कंपनी है। और वही Guwahati पे क्या है कि ऐसी देखिए सरकार का तो जा, जाता ही है खर्चा जो भी चीज़ है, पर वहाँ पे कुछ ऐसी बड़ी बड़ी मुख्य कंपनी उभर के आई कि उन्होंने इस चीज़ में पैसे दिए।
जब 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 एक एक हमारे देखने वालों के लिए ये भी बता दें, जब आप सीएसआर की बात करते हैं तो वो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं कि जब कोई बड़ी कंपनी होती है वो लोगों से मुनाफा कमा रही है, है ना, सरकार ने सब्सिडी दी कि भाई ठीक है आप ये सस्ती ज़मीन ले लो, वो चीज़ बनाओ ताकि लोगों का भला हो, तो वो क्या करते हैं कि भाई इस मुनाफे का एक हिस्सा तय होता है जो कि लोगों के बीच में जाएगा, लोगों के बीच में लगेगा, उससे तमाम सोशल सर्विस के काम।
मैं कह रहा था कि सर बहुत पहले से मतलब चार बजे से वो यहाँ पर मौजूद थे।
आइए आइए, लेकिन आप दिख नहीं रहे हमें।
आप लोग का कल हुआ था।
आइए आइए आइए, मैं
आप सर मैदान में आइए।
नहीं नहीं ठीक है हम सुन रहे हैं आप बोल।
अरे नहीं नहीं मैं तो आपको सुनने के लिए तो हम हम आ जाएँगे आपकी सेवा में। क्या करते हैं सर क्या नाम है?
आ, मेरा नाम संतोष प्रसाद है।
अच्छा क्या करते हैं सर?
मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ यहीं
जी Guwahati रहते हैं। कब से Guwahati में है?
सन 2002 से।
अच्छा फिर तो आपने बहुत लंबा टाइम देख लिया। हम यही आ,
एक्चुअली इस ब्रह्मपुत्र नदी में बहुत पानी बहते हुए देखा है हमने।
अच्छा। मैं यही कि मतलब हम हम लोगों की यही मंशा थी यहाँ बात जब कर रहे थे लोगों से तो इनसे यही पूछना चाह रहे थे कि कैसे इवॉल्व हुआ है ये शहर? क्योंकि ये मतलब पॉलिटिक्स तो हम बात करते ही रहते हैं लेकिन शहर के बारे में बात करने को कम मिलता है तो इसीलिए अड्डा मतलब जमाया गया यहाँ पे।
एक्चुअल ये तो प्रसिद्ध है माता कामाख्या जी के चलते। इनकी इस धरती पे जो जो आया पूरा भरपूर उनका आशीर्वाद रहा। और हम ये भी बोलेंगे कि सामने ही है उनको प्रणाम करके ज़रूर जाइएगा।
हाँ बिल्कुल।
आप लोग कभी भी मतलब आपको असफलता नहीं मिलेगा। हाँ हाँ बस सामने।
नीलाचल नीलाचल पहाड़।
माता हाँ उसी हाँ।
इनका नाम नीलाचल पहाड़।
और जहाँ तक स्वच्छता का बात हुआ तो एक बात हम बोलना चाहेंगे। सन 2014 के पहले यही टीआरपी रोड बोलते हैं इस बिल्डिंग के पीछे। वहाँ इतना इतना आ, मतलब वो कीचड़ रहता था घुटना भर। अभी आप जाइए आप चावल छीट के उठा सकते हैं जबकि वहाँ दिन रात ट्रक लगती है लोड होती है माल अनलोड होती है फ़ूड ग्रेन आइटम। तो ये बदलाव हुआ है। वो बदलाव आम लोगों का उसमें ज़्यादा भूमिका है, गवर्नमेंट का तो है ही। गवर्नमेंट का बोलिए तो मोदी जी का बहुत ज़्यादा योगदान है।
ठीक है।
नहीं नहीं, इसमें नहीं नहीं, ये मैं कोई जोक नहीं सुनाया सर।
नहीं नहीं नहीं, अरे दरअसल क्या है, मतलब इस, मतलब हम लोग भी कभी कभी स्पीचलेस हो जाते हैं भाई, तो वो ठीक है, मतलब आपने बिल्कुल जो आप जिनको पसंद करते हैं आपने बताया उनके बारे में।
हाँ, ये सच है, ये सच है जी। नहीं, जी जी।
और और इसमें मतलब शहर में क्या बदलाव आपने देखे जब से 2002 से मैं पूछ रहा हूँ, मतलब 14 के बाद तो हुआ ही है ना, पहले कैसा था और बाहर मतलब ये था अपने को जो जो मैदान से लोग आते हैं उनको ऐसा लगता है कि यार जाएंगे, मतलब असमिया लोग हैं, क्या खाते होंगे, क्या बोलते होंगे, कैसे रहेंगे।
पहले हम लोग यदि कहीं जी जी नहीं सर, यहाँ सर यहाँ के लोग सर यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, हेल्पफुल हैं और बहुत ही ऑनेस्ट हैं, मदद भी करते हैं।
आपका अनुभव कैसा रहा?
दूसरा बात ये बोलेंगे कि करीब दस साल पहले यदि हम लोग कहीं टूर पे जाते थे तो जो समय आज चार घंटा लगता है वो पहले आठ घंटा लगता था। ऊपर से यदि जो गाड़ी आप इस्तेमाल करते थे उस गाड़ी का स्थिति आप समझ सकते हैं, जो चार घंटा के बदले आठ घंटा लगना, तो बहुत दिक्कत थी, जो बहुत दूर हुआ है। मेरे हिसाब से नाइन्टी परसेंट यहाँ दूर हुआ है। थोड़ा बहुत तो कहते हैं कि एकाएक सारा चीज़ें दूर नहीं होती, लेकिन अभी आगे आने वाले पाँच साल Sarbananda Sonowal जी का कार्यकाल और अगला पाँच साल मोदी जी का, हद तक 98 परसेंट तक सुधार हो जाएगा बॉस, ऐसा हम सोचते हैं इस देश का नागरिक।
ठीक है हाँ हाँ सर,
नहीं नहीं, वो मैं आप पूछे, मैं कह रहा हूँ कि आप ही के शहर के और लोग क्या सोचते हैं उनसे पूछें।
हाँ, उनसे और बताएं बताएं बताएं।
हम खुश है, हम काम से पूर्ण रूप से खुश है, सरकार के काम से फुल खुश है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट भी और सेंट्रल गवर्नमेंट भी दोनों का बहुत अच्छा काम चल रहा है, बहुत अच्छा। हर क्षेत्र में, क्या पानी का हो, बिजली का हो या अपना डेवलपमेंट का हो, एक्स्ट्रा ऑनलाइन, एवरीथिंग ऑनलाइन। एक टाइम था कोविड से हमें ये सीखने को मिला कि ट्रांजैक्शन जितना होने लग गया, छोटा ट्रांजैक्शन भी पाँच रुपया, दस रुपया, पचास रुपया ऑनलाइन आप फ़ोन पे, गूगल पे, बहुत सी सुविधाएं अवेलेबल है, कहीं पे भी कर सकते हो। पहले कौन जानता था, कोई नहीं जानता। कोई सौ में से दस आदमी बड़ा बिजनेसमैन है, वो कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर लिया तो कर लिया, बाकी नहीं होती थी। आज के टाइम हर जगह पे अवेलेबल है, हर जगह अवेलेबल है।
मतलब सिंपल सा बात यह है कि जब नरेंद्र मोदी सरकार आया उससे पहले के साथ अगर कंपेयर किया जाए तो आपने खुद भी देखा होगा, जैसे एजुकेशन पॉलिसी वगैरह जो यूपीए ने जो मतलब सोची थी लाने का, वो चीज़ इम्प्लीमेंट कभी किया नहीं था, अभी भी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ था। लेकिन हाँ, नरेंद्र मोदी सरकार ने मतलब डरती नहीं है, इवन थ्री सेवेंटी देखी या काफ़ी अलग अलग चीज़ें देखी, वो डरती नहीं है, कोई भी पॉलिसी को जल्दी इम्प्लीमेंट करने के लिए सोच लेते हैं। लेकिन डिफरेंस क्या है, आप, आप पहले के सरकार अभी के सरकार में आप देखें तो पहले के सरकार स्टेबल थे, जो मतलब जॉब्स ही मतलब ठीक ठाक दे दिया करते थे। इन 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 सरकार में क्या प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर में जितना डेवलपमेंट करना है वो कर देते हैं, लेकिन जॉब्स वगैरह पर ध्यान नहीं देते। जैसे प्राइवेट अगर इंडस्ट्रियलाइज अगर कर दिया जाए Guwahati को और ज़्यादा, तो आपको प्राइवेट नौकरी भी मिलेगी। अगर आप गवर्नमेंट नौकरियाँ जो होती है वो लोग निकालते नहीं है, वो लोग अगर वो लोग दाखिली कर, दाखिला करना स्टार्ट करेंगे।
आपके दोस्तों ने I am sure apply भी किया होगा इस तरह की नौकरियों के लिए।
तो काफ़ी सारे नौकरियों को हम मैंने खुद ही अप्लाई किया हुआ है दो दो चार, जो अभी तक उसका भरपाई हुआ नहीं है। मे बी इलेक्शन के वजह से शायद उन लोगों ने अभी स्थगित कर दिया, इलेक्शन के बाद करेंगे, वो भी एक वोट बैंक पॉलिसी होगा उन लोगों का। तो यही बात है जो मतलब बीजेपी सरकार का डिजिटल डिजिट जब मतलब डिजिटल इंडिया जब कर करके गया ना, उसके कारण करप्शन में कमी आई है वो मैं बोल सकता हूँ, और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया हुआ है। लेकिन इकोनॉमी के हाल तरफ से अगर देखें तो इकोनॉमी का हालत बहुत ख़राब कर दिया है उन लोगों ने, और और उसके परिणाम स्वरूप अभी ये हो गया है जो जॉब्स है नहीं। बस यही करना चाहूँगा।
वो तो पूरे ऑल वर्ल्ड की सेम कंडीशन है ना। वो तो कोविड जो गया पेंडेमिक जो हमने देखा है
कोविड
नहीं, कोविड से पहले भी,
इसमें तो
कोविड के पहले भी
कोविड से पहले भी
वो कुछ और कह रहा है।
हम लोग हम दोनों हम, हम लोग अभी इंजीनियर्स है।
समझ गया, उससे पहले भी हाँ इकोनॉमिकल बात कर रहे हैं तो।
इंजीनियर्स का स्थिति देश में बहुत ही बुरा है।
बहुत बुरा है।
बाकी हम लोग हम लोग खुद हम लोग खुद अभी यूके जाके आए लास्ट ईयर लास्ट ईयर हम लोग का एक इंटर्नशिप था।
हाँ, लेकिन हाँ एक चीज़ बता दो, इसके बारे में बता दो, इसके बारे में एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है बीजेपी सरकार ने, वो मैं बोल,
यू हाँ यूके यूके जाके आए। हाँ यूके यूके का और इंडिया का एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो बहुत मतलब ज़मीन आसमान का डिफरेंस है।
बहुत डिफरेंस है ज़मीन आसमान का। वहाँ पर इवन ट्रैफिक
यहाँ पे भारत में भारत हाँ बोलो बोलो।
ट्रैफिक लाइट्स वगैरह जो वहाँ पर है, वहाँ पर ट्रैफिक एक पुलिस वहाँ नहीं रहता है, एक पुलिस नहीं। इंडिया के साथ अगर कंपेयर करो तो वहाँ पर एक पुलिस नहीं, ट्रैफिक पुलिस रहता है। वहाँ पर लोग खुद भी इतना मतलब आ, मतलब जागरूक है, जो मतलब हम जब यूके गए थे तब हम लोगों ने देखा था। एक और बात है जो हम लोगों को सरकार ने ही भेजा था यूके, हम लोगों को सरकार ने ही चुना था, लेकिन फिर भी मैं विरुद्ध में बोल रहा हूँ क्योंकि मतलब पूरा एज ए होल में सेंट्रल गवर्नमेंट के विरुद्ध बोल रहा हूँ, जो उन लोगों ने क्या खामियाँ रह गई है।
वैसे एक एक चीज़ बस मैं, मैं इंटरप्ट नहीं करना चाह रहा हूँ। I am sure कि बहुत सारे युवा दर्शक होंगे जो वैसी इंटर्नशिप्स या वैसा जो जो आप विजिटिंग रिसर्च स्कॉलरशिप तो वो कैसे मिलती है कैसे अप्लाई करते हैं एक बार बता देंगे?
विजिटिंग रिसर्च स्कॉलरशिप मतलब यहाँ ये एक मतलब यहाँ पर एक इंस्टीट्यूट है जो मतलब मिडिल मैन कह सकते हैं, या मिडिल मैन नहीं बोलूँगा, मतलब जो आ, मतलब जोड़ती है मतलब स्टूडेंट्स के साथ गवर्नमेंट को, स्कीम है वो ओवरसीज इंटर्नशिप बोलकर, एडुपेक बोलकर जो
एग्जैक्टली आसाम गवर्नमेंट का एक स्कीम है मतलब ओवरसीज इंटर्नशिप करके। तो मतलब आसाम का जितना भी स्टेट गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस जितना है स्टेट गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस उनमें से इंटरव्यूज़ लेती है इंटरव्यूज़ प्रेजेंटेशन सब कुछ बहुत मतलब प्रोसेस होता है।
कॉलेजेस में लेती है, जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस है,
ये सीरीज ऑफ प्रोसेसेस होता है उसके बाद जाके मतलब मिलता है हम लोग को।
मिलता है।
तो वो एक स्कीम है सरकार का
और वो
तो उसके
आसाम।
पैसे फिर उसके ट्रिप के?
उसके एकोमोडेशन आना जाना फ्लाइट सब कुछ देता है प्लस एक स्टाइपेंड भी देता है।
सब कुछ सब कुछ देता है वहाँ पर। वहाँ पर हम लोग को खाने के लिए भी खाने के लिए भी मतलब पैसे देते हैं। जैसे मतलब मान लीजिए आपको वहाँ पर रहने के बाद आपको मतलब खाना खाना या कुछ भी, सारे पैसे वो लोग दे देते हैं। जैसे कुछ दिन पहले मतलब एच बी एस ने जो मतलब आ, मेरे मेरे बैच के हम लोग तेईस लोग थे, उसमें से मतलब अमेरिका जाने वाले दो तीन लोग थे, वो लोग जा नहीं पाए थे। तो हम लोग जो यूके जाने वाले लोग थे, हम लोग यूके गए थे। मैं स्कॉटलैंड गया था, यूके का स्कॉटलैंड।
रॉबर्ट गॉर्डन यूनिवर्सिटी एबरडीन में मैं गया हुआ था, मैं और ये मेरे साथ काफ़ी सारे दोस्तों। तो दो दोस्त, दो दो या तीन दोस्त वो लोग फंस गए थे वहाँ पर, वो लोग आ नहीं पाए कोविड के वजह से।
वो लोग फंस गए थे, आ नहीं पाए कोविड की वजह से,
हम लोग कोविड के जस्ट एक दिन एक दिन पहले मतलब हम लोग को मतलब जब वहाँ पर यूके का तो फ्लाइट आना बंद कर दिया था ना अठारह तारीख से उन्नीस तारीख से, तो जो लास्ट फ्लाइट जो था ना, जो लास्ट एक दो दो चार फ्लाइट जो था उसी में हम लोग आए थे। हम लोग का फ्लाइट भी कैंसिल हो गया था पच्चीस मार्च को, हम लोग का फ्लाइट था पच्चीस मार्च दो हज़ार बीस को। तो हम लोग ने मतलब प्रीपोन करा कर मतलब काफ़ी सारा मतलब मा, माथा पच्ची कर कर मतलब हम लोगों ने फ्लाइट को फिर से रीबुक किया, रीबुक करके हम लोग लौट आए। लेकिन कुछ लोगों ने मतलब रीबुक नहीं कर पाए, जिसके वजह से वो लोग रुक गए। तो यहाँ से गवर्नमेंट ने पैसों भी दिया, पैसा भी दिया उन लोगों को मतलब सपोर्ट में, जो मतलब दो चार महीना जो एक्स्ट्रा, ये चीज़ अच्छा काम किया था उन लोगों ने, ये चीज़ अच्छा काम किया था।
वो लोग रुक गए। हाँ ये ये चीज़ ये चीज़ अच्छा काम किया कि कोविड के टाइम में भी वो लोग मार्च, अप्रैल, मई, जून तीन महीना वो लोग वहाँ पे रहा, लेकिन तब टू लाख करके टू थाउजेंड जीबीपी दे के, पाउंड्स दे के उन लोग को मतलब कम रहने के लिए मतलब वो किया, वो ऐसे अच्छा
लेकिन तीन महीना उन लोगों ने रहा था, उन लोगों को दिया जीबीपी दे के पाउंड्स दे के उन लोगों को रहने के लिए दिया था। ये चीज़ अच्छा काम किया था उन लोगों ने। ऐसा नहीं है जो मतलब स्टूडेंट्स गया है गवर्नमेंट के स्कीम से तो उन लोगों को छोड़ दिया, ये चीज़ मुझे अच्छा लगा था उस समय।
हाँ छोड़ ही दिया जैसे, वो चीज़ अच्छा लगा सपोर्ट।
लेकिन बाकी
हाँ, अब आते हैं वापस जो आप कह रहे थे वहाँ, मैंने ये इसलिए कह दिया ताकि लोग देख।
अभी देखिए हम लोग देश का, देश के यूथ है, हम लोग को क्या चाहिए, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर तो होगा, ये हम लोग का व्यू पॉइंट, सबको, सब लोग का अलग अलग व्यू पॉइंट होता है।
सबको वही चाहिए, व्यू पॉइंट अलग अलग है।
हम लोग को चाहिए एम्प्लॉयमेंट, लेकिन एम्प्लॉयमेंट का स्थिति बहुत ही ख़राब है।
एम्प्लॉयमेंट असम का पूरे नॉर्थ ईस्ट का बोल सकते हो,
मतलब ये क्या बोलते हैं, डैम्प्ड होता जा रहा है पूरा, जितना भी वैकेंसीज होता है नीचे गिरते ही जा रहा है, कम होते ही जा रहा है।
नीचे गिर रहा है मतलब
सिक्स ही है, सिक्स इंडस्ट्रियल स्टडी है सारा असम के अंडर में, सिक्स इंडस्ट्रियल स्टेट ही है।
वही
तो, तो अब तो होना चाहिए ना, अभी दस साल ही अभी हो, होने वाला है। इंडस्ट्रियल स्टेट तो पहले से भी सिक्स ही था, चार था फिर दो बनाए, लेकिन और होना चाहिए। प्राइवेट देखिए गवर्नमेंट जॉब कितना निकलेगा, गवर्नमेंट जॉब कितना निकलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा साल में पचास हज़ार या एक लाख मैक्सिमम, उससे ज़्यादा तो होगा नहीं। लेकिन मोदी गवर्नमेंट बोलता है कि प्राइवेट गवर्नमेंट दो, प्राइवेट जॉब्स ले लो, तो प्राइवेट कहाँ पे निकलेगा?
प्राइवेट जॉब
आपका एक दुकान है, इतना अभी जीएसटी का इतना ये करके रखा है, कोई अगर दुकान ही अगर जीएसटी में ही इतना जाएगा, जीएसटी में बोला था कि सरल टैक्स है, सब टैक्स है, लेकिन जीएसटी में सरल टैक्स नहीं है, सब हर कोई जानता है छोटा व्यापारी।
एक बात बताइए कि मतलब आप लोग जॉब मार्केट में मतलब अभी उतर रहे हैं और आप लोग चाह रहे हैं अपने लिए नौकरियां, और अब गवर्नमेंट की जैसे पॉलिसी है वो धीरे धीरे सरकारी संपत्तियां मोनेटाइज की जा रही हैं, मार्केट को दी जा रही हैं।
अच्छा प्राइवेटाइजेशन के
तो मैं पूछ रहा हूँ कि आप लोग जो कि इतने प्रतिभाशाली इंजीनियर्स हैं जिनको खुद सरकार ने विदेश भेजा एक मतलब अनुभव लेने के लिए, वो किस तरह की नौकरी में दिलचस्पी लेंगे, प्राइवेट या सरकारी?
मैं आ, मैं प्राइवेट भी ले सकता हूँ, सरकारी भी ले सकता हूँ, मुझे उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन काम के ऊपर डिपेंड करता है।
काम के ऊपर डिपेंड करेगा। अभी अभी देखिए
मैं जो मैं जिस लायक हूँ उस लायक अगर मुझे जॉब मिल जाए उससे मैं बहुत खुश होऊंगा। ये बात
जी देखिए अभी अभी देखिए हम लोग इंजीनियर्स है, फिलहाल फिलहाल देखिए इंजीनियर्स लोग कहाँ बैंकिंग में घुस रहे हैं, एसएससी का एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं, इंजीनियरिंग का जॉब है ही नहीं, इसीलिए तो बाकी सब में जा रहे हैं।
सबका लायक अलग है। मैं भी अभी प्रिपेयर कर रहा हूँ एसएससी के लिए, ये तो गलत प्रिपरेशन मेरा चल रहा है ना, बाकी सब में जा रहा हूँ प्रिपरेशन कर
हम लोग खुद अभी एसएससी के प्रिपरेशन कर रहे हैं कि क्यों रीज़न क्या है, एक ही रीज़न है इंजीनियरिंग जॉब्स नहीं है, इंजीनियरिंग जॉब्स नहीं।
इंजीनियरिंग जॉब
हम लोग ने कौन सा पाप किया इंजीनियरिंग करके, अभी इंजीनियरिंग मतलब क्या बोल रहे
ऐसा हो गया मतलब पाप के जैसा हो गया मतलब हम लोग
और इंजीनियर भी मतलब मुझे बताया गया है कि जोरहाट इंजीनियरिंग कॉलेज मतलब बढ़िया कॉलेजेस में नॉर्थ ईस्ट के गिना जाता है।
बढ़िया कॉलेज है,
लेकिन कैंपस हम लोग का कैंपस कैंपस प्लेसमेंट से बहुत हैम्पर हुआ कोविड की वजह से, एक भी कंपनी नहीं आया लास्ट तक, वो ऐसा मतलब हालत था, कोई भी कंपनी ऑनलाइन प्लेसमेंट।
बहुत ख़राब हुआ था, बहुत टेम्पर हुआ कोविड की वजह से। ऑनलाइन कैंपस लेना नहीं बाहर से वो लोग आते ही नहीं थे, वो लोग आते ही नहीं थे।
हाँ और ऑनलाइन कोई करवाना नहीं चाहता था। कोविड वैसे भी कोविड का टाइम पर सबका
अच्छा, जो कोविड से पहले जो आप लोगों के सीनियर्स थे उन, उन लोगों को किस तरह का
उन लोग का अच्छा खासा मिल जा रहा था, एटलीस्ट
ठाक मिल जाता था, मतलब जैसे अच्छे स्टूडेंट को एटलीस्ट मिल जाता था। कोई अच्छे स्टूडेंट है तो उनको तो मिल ही जाता था, लेकिन हम लोगों को मतलब ऐसा हो गया, मतलब हम लोगों का जो मुझसे भी अगर मैं मान लीजिए मैं अच्छा स्टूडेंट नहीं हूँ मान लीजिए, लेकिन मेरे से तो अच्छा कोई स्टूडेंट होगा ना, अच्छे स्टूडेंट को भी नहीं मिला, मतलब
मिल जा रहा था। और कंपनीज आते थे आते थे, कंपनीज आए ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से, बात तो वही है।
कंपनीज आए ही नहीं, मिलेगा कहाँ से।
सर ये मैं ये कहना चाहूँगा कि मैंने भी जॉब किया, तकरीबन पाँच छः साल जॉब किया, 2014 से लेके उन्नीस तक किया मैंने, तो जॉब किया है मैंने। तो मैंने इंटरव्यूज़ भी दिया है बड़ी बड़ी कंपनियाँ में, हेडक्वार्टर्स में भी दिया है, मतलब मैं हांगकांग भी ये सब में भी इंटरव्यू दिया हूँ मैं। पर बात सर ये है कि प्राइवेट जॉब जहाँ तक की बात चलती है, एक्चुअल में मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस रहा है, मेरी खुद की कंपनी जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ वहाँ पे एचआर टीम बगल में बैठती थी। आप आप भी दिल्ली में रहते हैं, देखा होगा या सुना ही होगा कि जॉब्स वगैरह जो, हाँ ये कह सकते हैं कि आसाम में इसकी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हाँ, और पर हाँ अगर हम बाहर की बात करें या कहीं की बात करें कि अगर ये रीलोकेट कर सकते हैं तो जॉब है, कंपनियों में इंटरव्यू डेली चलते रहता है, पर उनको चाहिए वो स्किल सेट मैच ही नहीं होता।
हम्म
ये बहुत बड़ी दिक्कत है। वरना कंपनियों में मैंने खुद देखा हुआ है कि डेली इंटरव्यू डेली बेसिस पे चल रहा है, रिक्रूटमेंट चल रहा है। आप चाहे कोई भी जो भी ऐप है, नौकरी डॉट कॉम या कोई भी ऐप हो, उसमें आप जाइए, अप्रोच कीजिए, अपने रिज्यूमे बनाइए, तो वहाँ देखिएगा आपको कॉल्स आएंगे, इंटरव्यूज़ भी होगा और वो नेगोशिएट भी करेंगे, पर कहीं ना कहीं वो स्किल सेट मैच नहीं होता। मैं गया हूँ इंटरव्यूज़ देने, मैं बड़ी बड़ी कंपनियों में भी मतलब गया हूँ हेडक्वार्टर्स में इंटरव्यू देने के लिए, एम एन सीज में भी, मैं हांगकांग से भी मैं डायरेक्ट इंटरव्यूज़ के लिए मैं बात किया, जो पूरे एशिया के एचआर थे उनसे भी, तो दो तीन राउंड हुई, फाइनल राउंड तक भी, पर कुछ बात हुई कि मैंने जॉब नहीं वहाँ पे पसंद किया करना। हाँ, पर ऐसी बात है कि जॉब है, वो स्किल सेट मैच है। अब हाँ यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे जहाँ तक पता है कि एजुकेशन सिस्टम के ऊपर बात आ जाती है कि वो जो है ना,
हम्म वो तो हरी अनंत हरी कथा अनंता। एक भाई साहब और पीछे हैं, उनसे भी पूछ लेते हैं।
वही वाली बात।
सर आपका नाम क्या है, क्या करते हैं सर?
आयुष कुमार सर। मैं B B A B B A Nerim commerce college है, डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी के अंदर, उसमें पढ़ाई कर।
अच्छा, आप पढ़ रहे हैं और आपकी यूनिवर्सिटी में कल लल्लनटॉप गया भी था।
हाँ जी। जी जी।
यहाँ पे इतना रिच डिस्कशन हुआ है अभी पढ़ाई और जॉब मार्केट की जो स्थिति उसके बारे में आपको कुछ ऐड करना है?
जी, यहाँ पे पढ़ाई बोलेंगे तो असम में अभी जो गवर्नमेंट का पॉलिसी आया है फिलहाल मुझे वो अच्छा लगा है, जो सिक्स क्लास से ऐसे ऐसे वगैरह हम लोग का टाइम में तो नहीं हो पाया, आगे के लिए ठीक है। जॉब का जहाँ तक बोलेंगे आसाम में जॉब नहीं है, बेसिकली नहीं है, पर इंडिया का बाहर जाएंगे, बेंगलोर जाएंगे, साउथ इंडिया जाइए आप, तो वहाँ आपको बेसिकली बहुत सारी कंपनियाँ बेस्ट बेस्ट जॉब आपको प्रोवाइड करती है। पर आप आप आसाम का अंदर में खोजोगे तो ऐसे तो नहीं होगा ना, आपको बाहर तो जाना पड़ेगा। आप अप्लाई करो, बहुत सारा वेबसाइट है। मैं खुद आप अभी बी बी ए कर रहा हूँ, मैं खुद कमाता हूँ, मेरा फैमिली का बोलेंगे तो मैं पर सेमेस्टर का मेरा फीस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिनिमम, मेरा थर्टी सेवन पड़ जाता है। पर मैं खुद भी जॉब कर रहा हूँ, एक सी ए के अंदर मैं फॉर्म में काम करता हूँ, प्लस ट्यूशन व्यूशन पढ़ाता हूँ, ऐसे करके मैं खुद का सेमेस्टर फीस निकाल रहा हूँ आज का दिन में।
तो ऐसा बात नहीं, कमाने का तो तरीका बहुत है। अब जॉब का जहाँ तक बात आएगा, जॉब आसाम में नहीं आएगा, आएगी एक दिन ना एक दिन ज़रूर आएगी। पर जहाँ तक बात करेंगे जॉब की तो मैं यही बोलूँगा जो बाहर अप्लाई करे, बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनी इंडिया में है और आज का दिन में आ, आ भी रही है, नया पे आ भी रही है सर, गवर्नमेंट ने बोली भी थी आज का दिन में, यही बोलूँगा।
मैंने सर टैक्स में पढ़ा था कि ऐसे
एक मिनट एक मिनट, उनका मैं ले लूं, फिर फिर क्या हो गया, फिर वरना फिर अपन बतियाएंगे।
जॉब का बात, जॉब है, जॉब बहुत है, इंजीनियरिंग जॉब नहीं है वो बोलना पड़ेगा।
और
Sales
इनके
क्योंकि हम लोग जिस चीज़ का हमें एक स्किल मिला हुआ
sales executive, marketing executive, call centre employees, फिर अलग अलग मतलब डिफरेंट अलग अलग मतलब फील्ड में जॉब है।
सर आपको कोर ब्रांच में चाहिए।
और हम हमारा जो स्किल सेट है, स्किल सेट स्किल सेट के ऊपर हमारे पास जॉब होना चाहिए था।
इंजीनियरिंग जॉब्स एकदम नहीं है। अभी हम लोग मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, सेल्स एग्जीक्यूटिव ये सब का तो जॉब भरे पड़े है, हम लोग उसमें जाए क्यों?
अरे पड़े पड़े तो हम लोग जाएं क्यों?
हम लोग ने ना बीबीए किया ना एमबीए किया है, इंजीनियरिंग किया है ना हम लोग।
हम लोग इंजीनियरिंग किया हुआ है, मेरा कला को यूज कीजिए, मेरा कला को यूज कीजिए।
इंजीनियरिंग किया ही क्यों है तो फिर इंजीनियरिंग जॉब करने के लिए ना बहुत कम है। अपना मैकेनिकल मतलब
बोलने से नहीं होना, मतलब बात यह है कि
नहीं है, मतलब सही कह रहे हो।
इंजीनियरिंग में कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस ही एक
लोग Guwahati में है तो लोग क्या साउथ इंडिया चले जाएंगे क्या ढूंढने के लिए?
एक
कंप्यूटर साइंस ही एक ऐसा ब्रांच है जिसमें जॉब सभी अवेलेबल है प्रेजेंट मार्केट सिनेरियो में।
अवेलेबल कंप्यूटर साइंस में मेरे दोस्त का, मेरा बैच का हर एक स्टूडेंट को दो दो जॉब मिल गया था।
अंदर मैदान में आ जाइए सर।
मेरा सवाल नहीं है, सलाह है, वो आप देश के नौजवानों को दे, देते तो अच्छा लगता है।
हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल।
एक्चुअल जॉब की कमी है, हम ये चीज़ मानते हैं, लेकिन आप लोग ये संदेश देते कि बिजनेस भी, छोटा मोटा बिजनेस भी बहुत लोग कर सकता है, वो है दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। हम किसी पर्सनली किसी के लिए नहीं, यदि सफलता की सीढ़ी चढ़नी है तो बिजनेस ही करनी चाहिए। आप जॉब करके कमा सकते हैं, खा सकते हैं, पहन सकते हैं, बच्चों को पढ़ा सकते हैं, इसके आगे सर कुछ नहीं कर सकते। शायद ये तो आप भी जानते होंगे।
अरे मैं तो
नहीं नहीं, मैं ऐसे आपकी ओपिनियन पूछ रहा हूँ, ये तो आप भी जानते होंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन एक सलाह आप लोग देश के नौजवानों को देते।
आप दीजिए सर, आप
हाँ हाँ, नहीं आप भी दे सकते हैं।
दीजिए। <laughs> मेरा मेरा जो जॉब डिस्क्रिप्शन है ना, मेरा है सलाह सुनना, सलाह उधर बताना, मैं खुद नहीं देता।
मेरा पर्सनली एक सुझाव है कि लोग छोटे छोटे लघु उद्योग से भी जुड़े। गवर्नमेंट बहुत सारा मदद कर रही है, चाहे आपका मुद्रा लोन हो या कोई भी लोन हो, तो उस उसमें दिलचस्पी लेनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। बाकी करना नहीं करना उनके ऊपर डिपेंड है।
बिल्कुल सही है, लेकिन हम बिल्कुल बिल्कुल जिसको कहते हैं बिल्कुल दुरुस्त, मतलब सोलह आने की सलाह है वो। आ, लेकिन जैसे जो आ, देश के बहुत टैलेंटेड युवा आ, जो बातें रख रहे हैं, जो उनकी चिंताएं हैं, उनके लिए भी इन सलाहों के बीच जगह होनी चाहिए। सुमित जी, अब मंगल किया जाए दुकान का।
हाँ, अब क्योंकि हम लोगों ने जैसे शुरुआत की थी और जैसे लोग आए थे तो अपना ये सोचना था कि भाई नदी किनारे लोगों से बातचीत करते हुए वो करते रहेंगे। दो दिक्कतें, एक तो ये कि किनारे होने की वजह से मच्छर और कीड़े बहुत ज़्यादा आ गए, जो कि लोगों ने वीडियो में अब वो नीचे कमेंट करेंगे भी कि अरे यार मच्छर इतने, तुम लोग क्यों बात
नदी में पानी लगी हुई है और काम चल रहा है, इसके और दूसरा कोई रीजन नहीं है।
जी हाँ, वो उस वजह से थोड़ा और और फिर दूसरा कोई रीजन नहीं। खैर जैसा निखिल भाई ने कहा, हरि अनंत हरि कथा अनंता, लोगों से बात की हम लोगों ने, यहाँ पे लोग आए जी।
कई विधि सब विधि सब समता है जो है।
आ, ये ये भाई ये दोस्त मतलब कभी किसी बात को मतलब उनके आगे का उनको पता होता है। ऐसे ही मज़ेदार लोगों से भरा हुआ असम और बड़ी सुंदर जगह है और बड़ी सुंदर जगह की बहुत सुंदर कैपिटल है Guwahati. और जहां हम खड़े हैं अभी तो रात हो गई, लेकिन दिन में सुबह और शाम के वक्त में बड़ा मज़ा आता है यहाँ पे होने में। और हमको हम जब पूरा स्टेट टूर करते आ रहे हैं हमें भी खूब मज़ा आया। और ऐसा ही मज़ेदार अगर अनुभव आप भी चाहते हैं आप खुद असम आ सकते हैं, वरना जो असम के वीडियोस हमने बनाए हैं वो आप देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट।
वो हाँ प्लेलिस्ट है उस पर असम इलेक्शन की, वो प्लेलिस्ट चेक करिए और उस पर सारे Assam Elections की हमारी सारी कवरेज मिलेगी, वो भी देख सकते हैं। उसमें भी काफ़ी सारे वीडियोज़ ऐसे हैं कि खान पान कैसा है, रहना कैसा है, पॉलिटिक्स पे बातचीत तो है ही, पॉलिटिक्स से इतर भी कई चीज़ों को हमने कवर किया है, वो भी देख सकते हैं। फिलहाल हम अब लोग यहाँ से समेटते हैं दुकान और लोगों को अलविदा कहते हैं। आप लोग हमारे कहने पे यहाँ पे आए, बातचीत की हम लोगों से, तो आप लोगों का बड़ा बड़ा शुक्रिया, बहुत आप लोग यहाँ पे समय निकाला। और अब हम लोग चलते हैं, आप टीम हीरा टीम मोती दोनों को देख रहे हैं, मच्छर बढ़ रहे हैं और हम यहाँ पे लगातार असम से जो हम चुनाव अपडेट्स दे रहे हैं उसके लिए हमारे साथ बने रहिए, The Lallantop चुनाव यात्रा के साथ बने रहिए। मेरा नाम सुमित है, मेरे साथ निखिल हैं और कैमरे के पीछे जेरी हैं।
जो सबसे ज़्यादा मच्छर खाया वो आदमी जहरी है, क्योंकि वो हाथ हिला नहीं पा रहा है।
वो हाथ तक मैंने आप इधर, मैं इसीलिए बीच बीच में जाके मैं उनके हाथ से मच्छर उड़ा रहा था कि वो दोनों हाथ से कैमरा पकड़े हुए तो वो मुंह से ऐसे ऐसे कर रहे हैं। तो खैर जेरी भाई का बहुत बहुत शुक्रिया कि वो मुंह से भी मच्छर उड़ाया उन्होंने। आप बने रहिए हमारे साथ The Lallantop चुनाव यात्रा के साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें देखने के लिए।
शुक्रिया, शुक्रिया के लिए असमीज में क्या शब्द है?
शुक्रिया के लिए
धन्यवाद, धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आपनार धन्यवाद।
अपना नहीं तो बंगाली में हो गया।
ऐसे
अपना লগত ধন্যবাদ, अपना লগত ধন্যবাদ।
अपना
ठीक है, सुन लिया, कॉपी टू ऑल। चलिए, थैंक यू.
thank you.